CSS में अगर आप सेलेक्टर्स नहीं जानते हैं तो आप कुछ भी नहीं जानते। वैसे सेलेक्टर्स का ये लेक्चर का ये दूसरा लेक्चर है इस चैनल पे। अगर आप सेलेक्टर्स के बारे में नहीं जानते हैं तो पहले लेक्चर्स को देखिए जिनमें सेलेक्टर्स के बारे में बताया गया है। आज मैं बताने वाला हूँ क्लास सेलेक्टर के बारे में। क्लास सेलेक्टर क्या होता है ये आप जानेंगे इस वीडियो में। तो यहाँ पे मैंने एक फ़ाइल बना रखी है HTML। अब मैं इसमें कोडिंग कर रहा हूँ HTML। वैसे फाइल को सेव नहीं किया है, मैं फाइल को सेव कर देता हूँ। यहाँ फाइल सेव हो जा रही है। सेव है, इसका नाम है DurgSH Durgesh. HTML की फाइल है तो मैं HTML दे देता हूँ। अगर आपको फाइल सेव करनी है तो नोटपैड में भी बना सकते हैं। यहाँ पे आ जाइए तो ये हमारा HTML file बन के आ गया है। HTML की कोडिंग हम करते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो बॉडी हेड इसलिए क्योंकि CSS head में ही लिखा जाता है। कौन सा CSS? तो आपका एम्बेडेड CSS। Head के अंदर स्टाइल, STYL style, style के ही अंदर आपका जो है CSS होगा। हेड के अंदर होता है स्टाइल। स्टाइल हमको पढ़ना है class CSS, class selectors, class selectors पढ़ना है। बॉडी बना लेते हैं थोड़ी सी, आप भी बॉडी बनाइए, खाइए पीजिए, सेहतमंद रहिए। बॉडी, और यहाँ पे भी ये बॉडी आ गई, हमारी बॉडी बन गई। अब इस बॉडी में हम कोड करेंगे, लेकिन पहले हम क्लास सेलेक्टर्स के बारे में जानेंगे और क्लास सेलेक्टर्स बनाएंगे। वैसे क्लास सेलेक्टर्स बनाने के लिए हमको इस्तेमाल करना होता है डॉट सिंबल का। जब हम डॉट लगाते हैं तो क्लास बन जाता है। वैसे ID selectors के लिए हम इस्तेमाल करते हैं हैश का। तो यहाँ पे मैं एक क्लास बना रहा हूँ, क्लास का नाम है ए क्लास। क्लास का नाम है ए क्लास। ये बॉडी हमने ओपन की है और इस बॉडी को हमने एक क्लोज कर दी है। अब ये हमारा क्लास सेलेक्टर बन गया। यहाँ पे आज हम ये भी देखेंगे ना, क्लास सेलेक्टर और ID selector में अंतर क्या है। क्लास सेलेक्टर में मैं टेक्स्ट का अलाइनमेंट दे रहा हूँ। यहाँ पे लिखता हूँ टेक्स्ट अलाइन, टेक्स्ट अलाइन जो है इसको कर देते हैं centre as usual. Text align, sorry centre align centre, और कलर दे दें। कलर हो गया आपका, टेक्स्ट का कलर क्या रखेंगे तो हम रखेंगे BLUE blue. Colour हमारा हो गया ब्लू। और आप जो है फॉन्ट साइज देना चाहते हैं तो फॉन्ट साइज दे दीजिए 2px या 3px या 10px, जो भी देना चाहें, 10px। ये हमने फॉन्ट दे दिया। एक बार इस क्लास को इम्प्लीमेंट करके देखते हैं क्लास इम्प्लीमेंट कैसे होगी। तो हम नॉर्मली एक हेडिंग बना लेंगे और हेडिंग में लगा लेंगे h1 H1 class equals to, class में आप क्लास का नाम दे देंगे, क्लास का नाम क्या है ए, और H1 को बंद कर देंगे। H1 यहाँ पे बंद हो चुका है और यहाँ पे जो भी H1 में लिखना है आप लिख दें DurgeshSir. आप DurgeshSir के चैनल को देख रहे हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब ना किया तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। सेव किया मैंने और इससे चल के हम वेब पेज पे देखते हैं ये क्या बन के आता है। ये देखिए DurgeshSir आपका सेंटर में ब्लू में H1 में आ गया है। यही हमारा क्लास है। ध्यान दीजिएगा, अगर हम यहाँ पे हैश लगा दें तो ये आईडी बन जाएगा, ये यहाँ पे हैश लगा दें तो आईडी बन जाएगा। इस वीडियो को लास्ट तक देखें, आपको पता चल जाएगा हैश कब लगाएंगे और ए यानी डॉट कब लगाएंगे। तो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। फिलहाल एक और CSS हम कर लेंगे। CSS में क्या है, तो एक और CSS बनाते हैं बी के नाम से। ये है dot B, B class CSS है। यहाँ पे हम लिख लेते हैं बी को और इम्प्लीमेंट करते हैं। बी जो है ना, बी एक पैराग्राफ के लिए हम बना देंगे, तो इसका हम फॉन्ट दे देंगे FONT। Font कौन सा फॉन्ट चाहिए, तो फॉन्ट फैमिली दीजिए, फॉन्ट फैमिली, फॉन्ट फैमिली colon. अब फॉन्ट थोड़ा सा मज़ेदार दिया जाए तो मेरे पास एक फॉन्ट है जिसका नाम है मोनोटाइप कॉर्सिवा। तो हम कहीं भी जाके ले सकते हैं इसे। नोटपैड में चलते हैं और फॉन्ट में चलते हैं। फॉन्ट में चलने के बाद से यहाँ पे आप टाइप करें MONO। मैंने ऐसे टाइप किया इसलिए ताकि ये जो है ना स्पेलिंग मिस्टेक ना हो। इसको मैंने कंट्रोल सी करके कॉपी कर लिया है। बंद करिए और यहाँ पे आइए और मोनोटाइप कॉर्सिवा जो है एज it is यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए। ये फॉन्ट मेरा लग गया। अब यहाँ पे आप क्या करेंगे ना, तो हम टेक्स्ट का शैडो दे देते हैं। टेक्स्ट का क्या देंगे आप, टेक्स्ट शैडो देंगे। टेक्स्ट का शैडो आप दे दीजिए, टेक्स्ट शैडो। यहाँ पर टेक्स्ट शैडो आपके सामने आ गया है। अब ये टेक्स्ट शैडो तो हमारा पड़ गया। शैडो में आप क्या लगाना चाहते हैं, तो चारों तरफ का शैडो दे दीजिए। तो 5px, shadow का लेक्चर जरूर चलेगा, उसको देखना ना भूलें। 8px and 9px and yellow colour का शैडो बन जाए, येलो कलर का शैडो बन जाए। ये हमने शैडो बना लिया है पैराग्राफ के लिए। अब चलते हैं एक पैराग्राफ बना के झटासिक देखते हैं तुरंत क्या होता है। P यहाँ पे आ जाइए और P में लिखिए hi this is DurgeshSir और P को कर दीजिए बंद। ये हमारा पैराग्राफ बन के आ गया है। यहाँ चलते हैं और रिफ्रेश करते हैं। ये जो है CSS लगा दें तो अब इसमें हम B class को लगा देंगे। ये तो नॉर्मल है, बिना B class के ही है। यहाँ पे B class आप लगा दीजिए, बहुत इजी है। CLASS class equals to B, save करिए। चलिए रिफ्रेश करके देखते हैं क्या हो रहा है। ये आपका शेडो के साथ येलो कलर का hi this is DurgeshSir monotype Corsiva font में आ चुका है। अब हम इसको कैसे जो है, अब अंतर देखिएगा, आईडी क्लास का लेक्चर जरूर देखें, इसके पहले वाला लेक्चर जो है आईडी क्लास का है, सर्च करें यूट्यूब पे मेरे चैनल पे आपको मिल जाएगा। आईडी अगर यहाँ पे आईडी होगी तो क्या होगा, हम इसको एक बार आईडी में इंप्लीमेंट करके देखते हैं, फिर क्लास में इंप्लीमेंट करके दिखाएंगे। यहाँ पे इसको आईडी बनाने का बहुत आसान तरीका है, यहाँ पे आईडी बना दीजिए और हैश लगा दीजिए। क्या लगा दीजिए, हैश। ये हमने हैश लगा दिया और यहाँ पे जाइए अगेन आईडी बना दीजिए, हैश लगा दीजिए, ये हैश लग गया, ये दोनों आईडी बन गई। तो आईडी बन गई तो यहाँ पे हमको आईडी लिखना पड़ेगा। यहाँ पे हम लिख देते हैं आईडी इक्वल्स टू ए और ID equals to B, ID equals to B। दो css हमने आईडी के नाम से बना लिया है। अब आईडी लगा दिया है तो चला के भी देख लेते हैं भैया क्या होता है चलाने पे। तो यहाँ पे चलते हैं और कुछ प्रॉब्लम आ रही है, एक बार नोटपैड प्लस प्लस मैं क्लोज करता हूँ, फिर से इम्प्लीमेंट करके देखेंगे। इसे बंद करिए, नोटपैड से प्रॉब्लम आ रही थी। अगेन इसको हम ओपन करते हैं नोटपैड प्लस प्लस को, क्योंकि ये कुछ एरर दे रहा था, और ये हमारे पास खुल के आ गई भैया। अब आईडी हमने बना ली ए बी के नाम से, यहाँ पे ये आईडी ए है और ये आईडी बी है, डॉट लग गया होता तो एक क्लास होती है। अब इसको यहाँ पे चल के रिफ्रेश करिए, रिफ्रेश किया मैंने, बोथ are same, कोई अंतर नहीं आया। लेकिन मैं चाहता हूँ आईडी में यहाँ पे ए और बी दोनों काम कर जाए, ए और बी दोनों काम कर जाए। यही जो है क्लास और उसमें आईडी में अंतर है। तो यहाँ पे मैंने लिखा है ए स्पेस बी, मेरे पास दो दो क्लासेस हैं, ए और बी, दोनों क्लासेस यहाँ पे मैंने लगा दिए हैं, आईडी लगा दी है, सॉरी ये दो आईडियाँ हैं ए और बी, यहाँ पे ए है और यहाँ पे बी है, दोनों यहाँ पे लगा दिया। ध्यान समझना है, नहीं तो कभी समझ में नहीं आएगा। सेव, रिफ्रेश करिए, देखिए कुछ भी इफेक्ट नहीं लगा अगर मैंने दोनों लगाया तो। लेकिन इसको अगर हम क्लास कर देंगे तो आप एक साथ में कई सारे क्लासेस का इस्तेमाल कर सकते हैं कई सारे ऑब्जेक्ट्स में, इसीलिए हम क्लास लगाते हैं, आईडी नहीं। यही क्वेश्चन पूछते हैं लोग कि आईडी और क्लास में क्या अंतर है। तो क्लास के एट्रीब्यूट्स आपके पूरे ग्लोबल होते हैं, पूरे फाइल में कहीं भी लग सकते हैं, लेकिन आईडी में कभी नहीं लग सकता। यहाँ पे आते हैं, सेव करते हैं, रिफ्रेश करिए, यहाँ चलेंगे तो देखेंगे कि हाय this is, जो ये सेंटर अलाइनमेंट आ गया पूरा, क्योंकि यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे अलाइनमेंट सेंटर है और कलर हमने ब्लू दिया है। अब यहाँ पे आ जाइए तो सेंटर अलाइनमेंट है और कलर ब्लू है, और उसमें क्या था तो उसमें शेडो हमने बनाया था, वो शेडो भी इंप्लीमेंट कर गया है। तो आप मल्टीपल क्लासेस एक जगह लगा सकते हैं, आईडी लगा नहीं सकते क्योंकि आईडी यूनिक होती है। ये दोनों मिलके एक अलग आईडी बन जाएगी और वो गलत हो जाएगा। लेकिन क्लास जो है मल्टीपल जगह मल्टीपल एलिमेंट्स के साथ हम लगा सकते हैं। बने रहे हमारे साथ, सीखते रहें css के और html के और वेब डिजाइनिंग के क्लास को। ऑडियो के भी क्लास चल रही है। लाइक शेयर सब्सक्राइब ना भूलें। Thanks for watching, bye bye.